राम की बंडी हैदराबाद में पिछले कई वर्षों से साउथ हिंडिया का जानामाना ब्रांड है उनके कई आउटलेट हैदराबाद में है जो कि अपने कुरकुरे दोसे एवं कई फ्यूजन दोसे के लिए मशूर है नागपुर में कुनाल शर्वाइन के द्वारा इसका पहला आउटलेट सदर में शुरू किया गया है हैदराबाद के सुप्रसिद्ध राम की बंडी की स्वादिश्ट वेंजनों का स्वाद अब नागपुर में चकने मिलेगा राम की बंडी कुरकुरे दोसे के लिए मशूर है इसके साथ इडली उप्मा ऐसे कई पदार्थ लोगों की पसंद है सब्सक्राइब नागपुर में नागपुर में फस्ट अडलेट हमारे स्टार्ट हुआ जब क्या विसेस्ता है विसेस्ता ही है कि इसने यह दोशा मल्टी ग्रें दोशा है इसमें पांच-छे अटम मिक्स रथे सब्सक्राइब नागपुर में नाम कुनाल है और मैंने इस ब्रैंड की फ्रेंचाइज ही लिया हुआ सर मैंने लोकेशिन तो बहुत देखे हैं बड़ जो अपना सदर एरिया है नापुर के अंदर यह बहुत ही रश्वाला एरिया है यह एक मार्केट प्लेस है और यहां पे जो यंग्स्टर्स का रश रहता है बहुत जादा रहता है स्कूल कॉलेजेश हमारी एरिया के बाजू है हमारे पास जो जगा है उसके सामें काफी अच्छा खुला स्पेस है इसके कारहा है आप इजीली कस्टमर्स को भूफ कर सकते हैं काफी अच्छी तरीकी से उंको सर्फ कर सकते हैं पेस्ट किस तरह से पेस्ट सर्फ यह बेसिकल राम की बंडी को पुरे देश में पहुचाना है हिदराबाद के बाद नागपूर शेहर को चुना गया है क्योंकि नागपूर ये फूड लवर्स के सिटी है उसी तर्च पर नागपूर में राम की बंडी का पहला आउटलेट सदर में शुरू किया गया है मेरा नाम सचिन है, हम लोग रामवे के साथ दो से तीन सार पहले जुड़े हैं, राम की बंडी को एक बर्ल वाइट ब्रांड बनाने के लिए, तो हमने हाइदरबाद में पहले खुट का एक आउटलेट खोल के शुरुबात करी, फिर हमने इसका धीरे धीरे फ्रांचाइज म करी है, क्योंकि हमने सुना है और हम मानते भी है, नाकपूर एक food lovers की city है, तो हमारा फर्स चोईज आउटसाइड है नाकपूर है, तो हमारी नाकपूर से काफी high demands भी है, उम्मीद भी बहुत है हमारे को नाकपूर से, तो वो एसाबसे अभी हमने कुनाल जी के साथ पार्ट झाल झाल